हेलो फ्रेंड्स, आज सीखेंगे हम ढाई मीटर कपड़े से सलवार बनाना। में patiyala salwar की हम कटिंग करना सीखेंगे और सिलाई करना। सबसे पहले कपड़े को चार फोल्ड में बिछा के और यहाँ से साढ़े छः इंच बेल्ट का निकाल के हम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो हमारी जो सलवार है वो अड़तीस इंच की तैयार है। तो हम यहाँ से जो निशान लगाएंगे वो हम उनतालीस इंच पे लगाएंगे। अगर हम इसमें से बेल्ट का निकाल देते हैं तो हमारा बत्तीस इंच आता है। ये देखिए, तो हम बत्तीस इंच की पार्ट कट कर लेंगे, यहाँ से कट कर देंगे इसको। अब हम पार्ट की चौड़ाई लेंगे। अभी देखिए, जैसे हम पार्ट की चौड़ाई ले रहे हैं यहाँ से आठ इंच पे, तो यहाँ से हम आठ इंच पे बाल्ट वो पार्ट की चौड़ाई लेंगे क्योंकि मोहरी हम थोड़ी सी बड़ी रखेंगे। अगर आप मोहरी छोटी रख रही हैं तो आप यहाँ से छः से साढ़े छः इंच ले सकती हैं। तो अभी देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास ये दो पार्ट आ गए हैं और ये मेरा बचा हुआ कपड़ा है जो बच गया है, जिससे हम बेल्ट बना लेंगे। अब हम इसमें से अपने बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो अब यहाँ से आठ इंच पे हम निशान लगा देंगे बेल्ट के लिए। तो यहाँ से एक सीधी लाइन बना के हम पूरा एक सीधा लाइन बना लेंगे। अब इसको कट कर देंगे। अब ये हमने जो बचा हुआ फैब्रिक है उसको बिछा लिया है। अब जितने हमारे पार्ट थे, देखिए जैसे हमारे पार्ट थे बत्तीस इंच के, तो हम बत्तीस इंच पे निशान लगा लेंगे कली के लिए और नौ इंच पे हम अपना आसन ले लेंगे। ठीक है, तो ये देखिए, और यहाँ से हम लगभग डेढ़ इंच की कली की चौड़ाई रखेंगे। सेम हम दूसरी साइड से करेंगे। यहाँ से भी हम नौ इंच ले लेंगे और डेढ़ इंच ऐसे ले लेंगे अंदर की साइड करके। अब यहाँ से इंच टेप को इस तरीके से रखेंगे। ये देखिए, इंच टेप को हम रख रहे हैं इस तरीके से और फिर उसी निशान से मिला देंगे ऐसे। और यहाँ से पहले सीधा करेंगे कैंची को और फिर घुमाव देके पूरा कली को कट कर लेंगे। यहाँ से अब कैंची को रोकेंगे और फिर घुमा देंगे। तो ये हमारी कलियाँ कट गई हैं। ये देखिए, चार कलियाँ हो गई। हमें डेढ़ इंच ही रखना है, एक्स्ट्रा को थोड़ा बहुत हो तो उसे कट कर दीजिए। अब इनको खोल देंगे। अब इनकी सिलाई करेंगे। सबसे पहले हम पार्ट को बिछाएंगे और फिर अपनी कली को रखेंगे उल्टा करके, मतलब पार्ट और कली की दोनों की सीधी साइड होनी चाहिए। और फिर हम यहाँ से सिलाई कर देंगे आधा आधा इंच कपड़ा दबाते हुए। जैसे हम एक पार्ट में दो कली जोड़ते हैं और कली की जो लंबाई वाली साइड होती है उसको हम जोड़ते हैं, आसन वाली साइड को हम हटा देते हैं। तो इतना तो सबको समझ में आता है। अब हम दूसरी साइड से भी कली जोड़ लेंगे तो हम एक पार्ट में दो कलियां जोड़ लेंगे।
ये देखिए, यहाँ से हम कली को पूरा जोड़ लेंगे अच्छे से। सॉरी, यहाँ से थोड़ा वीडियो रुक गया था हमारा। अब बस नीचे की साइड ले आएंगे। तो ये देखिए, ये हमारी पूरी अच्छे से जुड़ गई है कली, एकदम हमारी पार्ट और कली बराबर है। अगर थोड़े बहुत छोटे बड़े आए तो उसको आप कली को कट कर लीजिए। बेल्ट में हम जोड़ लगा लेंगे, जो हमने बेल्ट ली है तो उसमें जोड़ हमने लगा लिया है। सबसे पहले हम बेल्ट का सेंटर कर लेंगे। बेल्ट को मोड़ लीजिए, जितना भी जोड़ लगाना है, पाँच इंच का, छः इंच का, उतना जोड़ लीजिए कपड़ा, क्योंकि ये मैंने पच्चीस इंच की बेल्ट रखी है, हैवी कमर का साइज़ है ये। तो अभी हमें जो प्लेट डालनी है वो हम यहाँ से नौ इंच तक डालेंगे। और देखिए, अगर लास्ट है इसका दस इंच, उससे ज़्यादा कपड़े में प्लेट नहीं डालनी है आपको, ठीक है। तो यहाँ से और यहाँ तक इतने कपड़े में प्लेट डलेंगी, बाकी का कपड़ा खाली रहेगा। तो सबसे पहले हम अपना पीछे वाला आसन जोड़ देंगे, यानी जैसे मैंने एक कली आपको सिल के दिखा दी, दूसरी को मैंने सेम सिल लिया है और हम अपना आसन लेंगे और उनको जोड़ देंगे बैक वाले को। एक आसन हमारा भी खुला है तो ये पीछे का आसन जुड़ गया मेरा। कोई भी आसन ले लीजिए, उसमें आपको ये नहीं देखना है कि पीछे का कौन सा है। अब तीन इंच इधर से और तीन इंच इधर से दो निशान लगा लिए। अब यहाँ पे आप सीधा रखिए कपड़े को और दो प्लेट डाल दीजिए आमने सामने मुंह करके, इनको बॉक्स प्लेट बोलते हैं। तो ये पीछे की दो प्लेट डल गई हमारी। अभी हमें क्या करना है कि अभी हमें इसमें प्लेट लगानी है, तो इसको रखिए और जो हमने बेल्ट का सेंटर लगाया था बेल्ट में, उसको बिल्कुल बीचा बीच में रख के और जितना कपड़ा आपका खाली है उतना आप सिल लीजिए, उसमें हमने कोई नापा नहीं है। बस इतना ध्यान रखना है आपको कि जिस कपड़े की आप प्लेट डाल रहे हैं उसको तो सीधा रखना है और बेल्ट को उल्टा करके रखना है। अभी देखिए फ्रेंड्स, मेरा नौ इंच कपड़ा बचा है, सिर्फ बेल्ट में नौ इंच कपड़ा छोड़ के। अगर आपसे नौ इंच में कवर ना हो तो आप लास्ट दस कर लीजिए, लेकिन उससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। और प्लेट के अंदर मैं प्लेट की चौड़ाई लगभग तीन इंच ले रही हूँ और ये तीन मीटर की ढाई मीटर की सलवार है। तो यहाँ से हम लगभग जो कलियाँ हैं उनको एक दूसरे के नीचे दबा के रखेंगे। ये देखिए यहाँ से, और बिल्कुल हमें सारा कपड़ा इसी में एडजस्ट करना है, ये ध्यान रखना है आपको। ये देखिए मैं पूरे ही कपड़े को, और मैं जो प्लेट का मुंह है वो मैं आसन वाली साइड को कर रही हूँ। यहाँ से आसन वाली साइड को हम प्लेट का मुंह करेंगे और पूरे कपड़े को हमें इसी में एडजस्ट करना है, ये ध्यान रखना है आपको। ये देखिए प्लेट के नीचे प्लेट को दबा देना है और तीन तीन इंच की आपको प्लेट डालनी है। तो ये देखिए ये मेरा पूरा ही कपड़ा यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट हो गया है।
धागे को कट कर देंगे। तो ये देखिए प्लेट हमारी एक साइड की डल गई है। अब सेम प्रोसेस दूसरी साइड से करेंगे। पूरा कपड़ा सिल देंगे, सिर्फ नौ इंच कपड़ा रखेंगे बेल्ट में। मैंने कट भी मारा है, सिर्फ नौ इंच कपड़ा बचा के बाकी का कपड़ा पूरा सिल देंगे, क्योंकि बेल्ट में होना चाहिए वो नौ इंच कपड़ा। ठीक है, इतना आगे समझ में। अब इस साइड से भी आपको आसन वाली साइड को ही मुँह करना है और प्लेट के नीचे प्लेट को ऐसे दबाना है। ये देखिए मैं किस तरीके से कर रही हूँ। इस तरीके से आप इकट्ठा भी प्लेट इसमें बना सकती हैं, मतलब चार से पांच प्लेट इसमें आप बना सकती हैं ऐसे। और पूरा सिल लीजिए इसको यहाँ से। अब हम पूरे में प्लेट डालेंगे। तो ये देखिए ये हमने प्लेट को दोनों साइड को डाल लिया है। अब हम एक सिलाई इसके ऊपर से लगा देंगे। ध्यान रखें कपड़ा आपका पूरा ऊपर की साइड होना चाहिए, जिससे हमारी बेल्ट में मजबूती आ जाए, मतलब प्लेटें हमारी निकले ना, कभी भी उधड़े ना। कई बार प्लेट उधड़ जाती हैं। बस अच्छे से इसको कवर कर देंगे। अभी हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से आसन उसका वो बनाएंगे नेफा। तो पहले आप आधा इंच सिलिए और एक इंच कपड़ा आप थोड़ा फुट को उठा के छोड़ दीजिए। फिर दोनों आसन, मतलब दोनों जो आपके अभी आपने आसन जोड़े हैं वो मिलने चाहिए आपस में, और बेल्ट वाले हिस्से भी मिलने चाहिए। तो ये हमारी हो गई यहाँ से दूसरा आसन। अब हम इसको सिलेंगे नेफे को। तो हमने कितना एक्स्ट्रा लिया था इसमें, हमने लिया था दो इंच। जैसे हमारी साढ़े छः इंच की बेल्ट रेडी है तो हमने उसमें लगभग दो इंच ज़्यादा लिया था। तो अभी हम इसमें मोहरी बना लेंगे। तो हमने एक पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई है लगभग साढ़े तीन इंच और हमने डेढ़ इंच चौड़ी फोम वाली बुकरम ली है। आप कोई भी बुकरम ले सकती हो जो भी आपके पास हो। पहले कपड़े को सिल लीजिए। अब कपड़े को हमने उल्टी साइड से सिला है। अब बस इसको फोम वाली बुकरम को इसके पास पास रख के और यहाँ पे सिलाई लगा दीजिए। फोम वाली बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगानी है आपको, सिर्फ कपड़े के अंदर अंदर सिलाई लगानी है, क्योंकि फिर ये बुकरम मोटी हो जाती है, तो इसीलिए इसको छोड़ के तब सिलाई लगानी है। अब हम क्या करेंगे, अब इसको उल्टी साइड को पूरा पलट के, अब आप इसमें जो भी डिज़ाइन बनाना चाहती हैं आप अपनी पसंद से इसमें कोई भी डिज़ाइन बना लीजिए। अब यहाँ से पहले मैं एक सीधी सीधी लाइन बनाऊंगी, फिर इसमें जिगजैग बना लूँगी। तो यहाँ से देखिए हमने इसमें इस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे दोनों मोहरी में। तो मैंने डिज़ाइन बना लिया है। अब मैं इसकी मोहरी की चौड़ाई रख रही हूँ सात इंच पे। बस सात इंच लेने के बाद अब इसको आसन तक ले आएंगे और दूसरी मोहरी को सेम मेथड से बना लेंगे। तो हमारी जो सलवार है वो बन के रेडी हो जाएगी। आसन वाली साइड से डबल सिलाई लगा देंगे। आप भी इसी तरीके से बना लीजिएगा। ये सिर्फ ढाई मीटर की सलवार है।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर से बताइएगा। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे सिर्फ डेढ़ इंच कपड़ा रख के। तो इसका पीछे का लुक है, देखिए कितना प्यारा आ रहा है। सिर्फ ढाई मीटर की सलवार है ये और फ्रंट से भी प्लेटें बहुत अच्छी आई थी। अगर आपको डाउट हो तो पूछ सकती हैं कमेंट करके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।